हर छे माइने हास्बेंट चेंच आदिल आपको पता है आदिल से पहले मेरे जितने सारे बॉइफिन्स थे हास्बेंज थे वो सबना टाइम पास थे उस चरबी की दुकान से कहो कि टाइम पास ना करे जिम जाए जिम के अंदर भी जाए सिर्फ जिम के बाहर खड़े होकर हाँ मीडिया के सामने है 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 हाँ आदिल मिस्ट आदिल नॉंसेंस आरे जिम के अंदर घुसो जाओ वेट लिफ्टिंग करो डोले शोले बनाओ बॉडी बनाओ लेकिन नहीं मेहनत नहीं करनी है माडम को बस 24 घंटे मीडिया पापराजी मीडिया पापराजी नॉट तंकी शोलिन क्या कहना चाहोगी आपकी बयान देने के बाद में बहुत सारे लोगों ने आपके ओपर भी उठाई है कल के वीडियो में हमने देखा कि कितने लोगों ने को पुतले भी जलाए है तो क्या कुछ कहना चाहोगी क्या जलाया क्या ये लोग राखी सावंद के समर्थक हैं मैंने कुछ मीडिया वालों के जरीए ये जाना है कि राखी सावंद को बहुत दिक्कत हो रही है मुझ से और मेरे पुलीस चौकी पर जाकर उनके भाई मीटू आरोपी साजित खान के खिलाफ शिकायत दर्ज करने से तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई पीडित महिला पुलीस चौकी पर जाकर अपने मुलेस्टर के खिलाफ शिकायत दर्ज करती है तो क्या इस से किसी और को आपती होनी चाहिए या नहीं हाँ मुलेस्टर के खानदान वालों को मुलेस्टर के करीबी दोस्तों को आपती हो सकती है लेकिन क्या ये घलत है घलत है क्या हाँ तो कहां जाएं। राखी सावन के घर जाएं। उससे ये निवेदन करें कि वो हमें इंसाफ दिलाए। शर्मानी चाहिए उसे। एक महिला होते हुए पेड़ित महिलाओं के प्रती वो सहानुबूती नहीं दिखा सकती है। हां। महिला है ना। है की नहीं। या इस पर भी सवाल पैदा हो सकता है। अजीब बात है ये। अरे वो 31 किलो मेक अप लगाती है। क्या हमने कभी कोई सवाल खड़ा किया। क्या हमने पूछा वो इतना मेक अप क्यूं थोपती है। अपने गंजे सर को छुपाने के लिए Heir extensions और विक का इस्तामाल करती हैं ciudadshod क्या हर 3-4 महिने अपने बॉयफिरन्स बदलती है , हमने कभी पूछा आप ऐसा क्यूं करती हैं? हर 6 महिने अपना पती बदलती हैonton हैं ये मैकि तो पूछा आप ऐसा क्यूं करती हैं नहीं क्यूंकि उसकी मरझी लेकिन जब कोई पीरित महिला पुलीस चौकी जाती है उसके भाई मीटू आरोपी साज़त खान के खिलाफ F.I.R. दर्ज कराने या शिकायत दर्ज करने तो उसे दिक्कत होती है उसकी जलने लगती है तो क्या किया जाए बताईए क्या किया जाए बर्नॉल भेजा जाए उसके घर पर हद है enough is enough पता है हम सब को कि राखी सावंत दुनिया की number one attention seeker है इस बात में कोई दोराई नहीं है लेकिन एक limit होती है हर चीज की एक limit होती है अरे अगर हम पुलीस के पास न जाएं तो किस के पास जाएं अपनी शिकायत लेकर और बात यहां पर सिर्फ शेरलेन चोपरा की नहीं हो रही है बात उन तमाम पीडित महिलाओं की हो रही है जिन्होंने हिम्मत करके मेडिया के सामने आकर अपना बयान दिया अपना अनुभव साजा किया उनके नाम पता है न आपको सलोनी चोपरा, सिमरन सूरी, रेचल वाइट, मंदना करीमी, अहाना कुम्रा, करिश्मा उपाध्याय, जिया खान, डिम्पल पॉल, रानी चैटर जी, कनिश्का सोनी ये कुछ नाम है जो मैं आपको सुना रही हूँ, ऐसे कई महिलाएं हैं, जिन्होंने डर के मारे, शर्मिंदगी के वज़े से, सामने आकर, अपना अनुभव साजा नहीं कर पाए तो राखी सावन्त को समझना चाहिए, कि बात यहाँ पर सिर्फ शर्लिन चोपरा की नहीं हो रही है, वो कहती है, अरे शर्लिन चोपरा तो जिसम की नुमाईश करती है, तो बहन आप क्या करते हो, चर्बी की नुमाईश करते हो ना? अरे शर्लिन चोपरा तो अंग प्रदर्शन करती है, तो आप क्या करते हो, बजसूरती का प्रदर्शन करते हो, हमारा संफिधान यह नहीं कहता, कि अगर कोई महिला अंग प्रदर्शन करती है, तो इसका मतलब वो रजामंद है, बिलकुल नहीं, जिसम नुमाईश करना, रजामंद होना बिल्कुल नहीं है। उसको समझना चाहिए। नुडिटी ड़स नॉट टैंटमाउंट टू कंसेंट। लेकिन नहीं दिमाग से पैदर है वो अरत। समझती नहीं है। अरे हर आए दिन शेर्लिन शोप्रा पुलीस चौकी जाती है। यौन शोशन के खिलाफ शिकायत दर्च करने। हर तीन चार महीने आप अपने बॉइफरेंस नहीं बदलते। हमने कभी कुछ बोला। चुप रहते हैं हम ये सोचकर कि आपकी जिन्दगी है। आपकी मर्जी च ताज़त खान निर्दोश हैं बेकसूर हैं तो फिर जांसपरताल होने दो ना दिक्कत क्या है। जांसपरताल होने दो कानूनी कारवाई होने दो। लेकिन नहीं ये ऐसी है वो वैसी है ये अपना जिसम दिखाती है। अरे भाई मैं आप सबसे पोच्छती हूँ अगर इसका मतलब ये है कि वो रजामन्ध है, इसका मतलब ये है कि उसके साथ बलादकार किया जाए, क्या ये मतलब भी दोलता है। दिखाइए आप, वहां पर महिलाएं खड़ी हैं, वो सर ऐसे करके बोल रहे हैं नहीं, इसका ये मतलब नहीं निकलता है, बेवकुफ नालायक चिचोरी है वो एक नंबर की, अरे अटेंशन के लिए और भी कई तरीके होते हैं, अटेंशन पाने के लिए, वेल और भी लोग आपके ओपर आवाज उठा रहे हैं, उनके ओपर आप क्या कहना चाहोगी, आज तक तो उने कभी देखा नहीं था, लेकिन आपका पुतला वग पास किया था, MJ अकबर वर्सिस प्रिया रमनी के केस में, ठीक है, तो कोट ने ये कहा कि एक पीडित महिला कई दशक बाद भी अपने यौन शोशन के अनुभव के बारे में बता सकती है, अपने इस अनुभव को साजा कर सकती है, वार्दात के कई दशक बाद भी, इसका मत लब ये नहीं कि अरे बहुत टाइम हो गया ना, तो रहने दो, जाने दो, जो हो गया सो हो गया, नहीं, जब जागो तब सवेरा, आज कई साल बाद हिम्मत पैदा हुई है, आप लोगों से बात करने के लिए, आज कई साल बाद हिम्मत पैदा हुई है, पुलीस चौकी जा कर Me To R.O.P. साजद खान के खिलाफ FIR दर्ज करने के लिए शिकायत दर्ज करने के लिए तो आप कह रहे हैं अरे पहले आप कोमा में थे क्या बेहोश थे क्या नहीं पहले डरे हुए थे अब जाकर हिमत प्यादा हुई अरे साजद खान कोई छोटा मोटा नाम है क्या फराखान का भाई है और फराखान कोई चोटी मोटी हस्ती है क्या सल्मान खान और शारोखान की चहीती है तो ऐसे बड़े-बड़े यहिम्मत कहां से आई मेट्यो मॉवमेंट के चलते ही हिमदा हुई दोजारषारा में मीट्यून मॉवमेंट शुरू हुआ था भारत्थेश तो जब अनेक महिलायं आगे आकर अपना अनुभव साज़ाइं करने लगी बताने लगी कि देखो हमारे साथ भी ऐसा वा है और हम भी शिकार बने थे, हम फलाना के पास गए और फलाना ने हमारे साथ खलत किया, जियाती की, जबर्दस्ती की, तब जाकर हमें एहसास हुआ कि कसूरवार हम नहीं है, तब जाकर पता चला कि अरे मैं अक्किली नहीं हूँ, मेरे साथ और भी कई पिरित महिलाएं हैं, तर्भी की दुकान को बोलो, कि सल्मान खान सिर्फ उसके भाइजान नहीं है, हम सभी महिलाएं के भाइजान हैं, हम भी उनको भाइजान मानते, हाँ, बताओ जाकर उस मनूस बहन को, सड्यल बहन को, कि बंद करें ये नोटन की, अरे, एक बहन अपनी दूसरी बहन के लिए खड़ी नहीं हो सकती, वो कह सकती है, हाँ शेयर लिन चोपरा, मैं आपके साथ खड़ी हूँ, अगर मेरा भाई गुनेगार है, तो उसको सजा मिलनी चाहिए, हाँ, आप जांस परताल की मांग कर रहे हो ना, येस, जाओ, मांग करो, जांस परताल होनी चाहिए, लेकिन नहीं वो क्यारी, अरे, उसकी हिम्मत कैसे हुई, वो पुलीशों की कैसे चीड़ी गई, हिम्मत पैदा हुई, मेरी बहन, मेरी सर्यल बहन, हिम्मत पैदा हुई, and thank God की हिम्मत पैदा हुई. विल, मुंबई पुलीस ने आपको क्या सपोर्ट दिया है, अब तक, आपने, like, कंप्लेंड किया है, और अभी भी साजित पान अंदर ही, अपना मस्त, वो तो गेम खेली रहे है, तो क्या है, इसके ओपर कुछ मुंबई पुलीस करेंगी या ने करेंगी? देखिए, 29 अक्टोबर की रात को तकरीबन आट बजे के आसपास, एक महिला पुलीस अधिकारी ने मेरा बयान लिया, और मुझको ये आश्वासन दिया, कि बहुत जल्द कानूनी कारवाई शुरू होगी. मैं और तमाम पिडित महिलाएं, हम सब सीएम साहब के आफिस के बाहर खड़े होकर निवेदन करेंगे, एकनाशिंडे सार से, कि वो हमें इंसाफ दिलाएं. और किसके पास जाएं हम, मुझे नहीं पता, I think, सीएम साहब के पास जाना ही सब से बहतर होगा, क्यूंकि हमारे राज्य के मुख्य वही हैं. जी, थानिवाद. मुख्या, मैंने मुख्या बोला, मुख्या. मुख्या बोले थी? वायर लगाओ, वायर लगाओ. आपने कभी देखिये ऐसे, डोले शोले? देखिये ऐसे? आप्स दिखाईए. उस चरबी की दुकान से कहो, कि टाइम पास ना करे, जिम जाए, जिम के अंदर भी जाए, सिर्फ जिम के बाहर खड़े होकर, हाँ, मीडिया के सामने है, है, हाँ, आदिर, मिस्ट आदिर. क्या है यह नौटंगी? नौनसेंस, अरे जिम के अंदर घुसो, जाओ, वेड लिफ्टिंग करो, डोले शोले बनाओ, बोडी बनाओ, लेकिन नहीं, मेहनत नहीं कर रही है माडम को, बस 24 घंटे, मीडिया पापराजी, मीडिया पापराजी, नौटंगी, चरबी की दुकान और क्या बोल रही थी वो? शेरलिन चोपरा को फोड़ दूगी, उसको लटका दूगी, अबे, ए, चरबी की दुकान, चल, मेरे सामने, बस खड़ा होकर दिखा, इतना कर, आजब मेरे सामने, बस एक बार खड़ी होकर दिखा, फिर देखते हैं, ये सब बातें बहुत दू बड़ी आई, नॉंसेंस, मोटर माउथ कहीं की, सडियल, खुद थौप थौप के मेकप लगाती है, अरे, क्या है ये नॉंसेंस, अरे, वो मेकप लगा अकर क्यों गई पुलीस चोगी, संविधाल में लिखा है क्या, कि आगर पिडिस महिला को अपनी शिकायत दर्ज करनी ह तो वो मेकप का इस्तेमाल ना करे, ऐसा कोई रूर है, नियम है, मुद्दे की बात करो न, दम है तो बोलो, हाँ कामुने कारवाई हो, जांस परताल हो, दूद का दूद पानी का पानी हो, बेवकूफ, मन्हूस, धबबा है धबबा, और अजजात पर जाकर पूछे उससे, हाँ, पूछता हो, हाँ, हार तीन चल महीने, बॉइफर्ण चेंज, हार छे महीने, हस्बेंड चेंज, आदिल, आपको बता है, आदिल से पहले, मेरे चितने सारे बॉइफर्ण थे, हासबेंज थे, वह सबना चाइम पास थे, बट आदिल, जु आ, आदिल तो यहां रहता है, मेरा आदिल, इसको मुनते क्या, चू, चा को बडियों की मादरा ता को छोटी की मादरा, यह कोई की मादरा, पा, पा कोई की मादरा, इसको भो मलते हैं, बनकर सदिय यह बहन? बहन बोलनीज नहीं चाहेगी उसको चलाओ गाहिमाता अब हाई शाहिड हो, शाहिड है जा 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 महीं निकान जा जा महीं पुझवब्स जी जा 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 जाए से पराऊज़ TOP सिड़्ी तो तो हा जा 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 जबैं sia का जा जाए सिरकमा कग्णब को हाथ लगा मात नांव.. कई में इनको हाथ लगा से को? यहाथ लगा से भी आपे.. हाँ हा लगा। तो दूसेँ ना गें माम.... जो दोեղे आज लगाईने लहा vẫn जिखेज हुआ सुपशी कघए क्या दें जै के रह्या कहते है जाए साथ काई दो आटे दो आए», बटे रहा हो है, रहा है, यू कर विदिए!